पुलिस टीम पर हमला कि आखको बता दें कि पुलिस टीम ने तालां पहुत कर अपनी जान बचाये तो बड़ी खबर रहाइबरेली से हम आखको बता रहे है कि अधार स्वक्त की बड़ी कबार रावरे में से माध्रू बताने चाहा कर भगार शराभ कर राव पने पुलेज़ीं पर अमला किया आए है अर पुलेज़ीं पर अपनी जान में पचाहिए मनी पुरा मामला जबताने चेह के खुर कहिता पूरे जिले में एक अभियान चल ला है कच्ची सराब और अवेट सराब के बुरूद इसी के तहट देर रात में कई थानों के पूलिस गई थी फुलरे गाउं में छापा मालने के लिए लेकिन वहाँ पे गामिनों ने इसकदर हमला बोला है कि गारियों के सीशे तूट गए और पुलिस वालों ने किसी तरह भाग कर तालाब में कूद कर अपनी जान मचाई है जाना चाहूंगी उम्शंकर जी किस तरह केस्थि है वहाँ पर अबप्र क्योंकि लगातार अभियान चला जा रहा है पूल पुलिस लगातार अभियान चला आती है शराफ माफियों के किलाफ लेकिन उसके बावजूद भी लगातार इस तरह के जो केसेज हैं वो सामने आते रहते हैं अब लियंतर में हैं चार लोगों को गिरिशतार कर लिया गया है सेस की पूरे जिले की फोर्टोगा पर मौल्यूद है और उनकी अभिक्तों की तलास में लगातार कंबिंग जारी हो है उम्शंकर जी क्या कोई पुलिस का कर्मी पथ्राओं में क्या घाल हुए है उम्शंकर जी एक सवाल ये है कि जिस तरीके से पुलिस टीम जाती है लेकिन उसके उपर हमला कर दिया जाता है तो बात करें अगर तैयारियों की तो क्या पुलिस टीम कोई तैयारी के साथ नहीं थी बहुत बहुत धन्यवाद आपका मासा जूलने के लिए तो लगातार हम आपको बड़ी कबर राय बरेली से बता रहे जहाँ पर अवैर शराब पकड़ने गई पुलिस टीम पर हमला किया गया है जिए आपको बता दे कि शराब बनाने वालों ने पुलिस टीम पर हमला किया और इसी कबर अपने हमारे साथ, हमारे समाता ओम शंकर जी जुड़े थे जिन्होंने बताया कि किस तरीके से जब पत्राओं किया गया तो पुलिस टीम ने अपनी जान बचाने की पूरी कोशिश की बड़ी खबर प्रयागराज से इस वक्त की सामने आ रही है जहाँ पर ब्लैक फंगस की नकली दवा बेचने का मामला सामने आया है आपको बता दे कि प्रयागराज से दो दवा वियापारी को पुलिस ने गिरफतार किया है वह यहां रोपी ने प्रियागराज में नकली दवा की सप्लाई की थी वीडियो आडियो रिकॉर्डिंग के आधार पर पुलिस ने गिरफतारी की है और खुल्दाबाद और नैनी से ये गिरफतारी की गई है कानपुर पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम ने कारवाई की है तो लगातार बड़ी खबर प्रियागराज से जहां ब्लैक फंगस की नकली दवा बेशने का मामला सामने आया है प्रियागराज के दो दवा व्यापारी को गिरफतार किया गया है प्रियागर से इस वक्त की बड़ी खबर जहरीली शराप का कहर का मामला एक सामने आया आपको बता दे कि जहरीली शराप से मौतों का आकड़ा 30 के पार पहुच गया है जहरीली शराप से अब तक 36 लोगों की मौत हो गई है वही अब तक 25 शवों का पोस्ट मौटम हो चुका है और अन्य ग्यारा की डेट बॉड़ी अभी भी कतारों में लगी हुई है अलीगर से बड़ी खबर सामने आ रही है जहरीली शराप के कहर का ये मामला सामने आ रहा है जहरीली शराप से मौतों का आकड़ा लगातार बरता जा रहा है अब बता दे कि 30 के करीब ये आकड़ा पहुँच चुका है और इसमें कम से कम 36 लोगों की मौत हो चुके वही अभी तक 25 शवों का पोस्ट मौटम कराया गया है जबकि 11 की डेड़ बॉड़ी अभी भी कतारों में लगी हुई बड़ी खबर दिल्ली सरकार ने ग्लोबल टेंडर जारी किया है वैक्सीन खरीदने के लिए ग्लोबल टेंडर जारी किया गया है आवेदन के लिए आखरी तारीक 7 जून ते की गई है ATGCI द्वारा अपूर निर्माता ही आवेदन कर सकते हैं तो दिल्ली से बड़ी खबर, दिल्ली सरकार ने ग्लोबल टेंडर जारी किया है वैक्सीन खरीदने के लिए ये ग्लोबल टेंडर जारी किया गया है जिहां एक करोड वैक्सीन के लिए ये ग्लोबर टेंडर जारी किया गया है वही गाजियाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर अब यलो फंगस के मरीज की मौत हुई है इलाज के दौरान अस्पिताल में हुई मौत मरीज को एक हफते से नहीं मिला था इंजेक्शन इंजेक्शन नहीं मिलने से मरीज की मौत हो गई है अई जिले में ब्लाक फंगस के पांच नए मरीज मिले हैं अभी तक तीन की ब्लाक फंगस से मौत हो चुकी है वही अमीरपुर से इस वक्त की बड़ी खबर एक बार फिर पुलिस विभाग हुआ शर्मसार महिला दरोगा के साथ अभद्रता की गए अस्पी स्टैनो संतोष कुमार ने दी गाले एस्पी ने एस्पी को दिये जाज के आदेश फिर इत महिला दरोगा राट को त्वाली में तैनात इस वक्त की बड़ी खबर ब्लाक फंगस के मरीजों को नहीं मिल रही इंजेक्शन मरीजों के मुकाबले इंजेक्शन की आपूर्ती नहीं रेट क्रॉस सोसाइटी अस्पतालों को आपूर्ती कर रहा है इंजेक्शन की कमी के चलते इलाज प्रभावित इंजेक्शन की खेप को तैतिस मरीजों में बाटा गया है है प्रतेक्मरीज के लिए छे इंजेक्शन युजाय गए और इंजेक्शन के लिए 25 नेया आवएदन आ आ गए है हमें किसीóc प्रयागाराज सईपक्त की बड़ी खबर केंद सरकार के साथ बर्ष पूरे होने पर रप्रदान किवर का प्रियागराद से बड़ी कबर बतारज आपर केंद सरकार के साथ साल पूरे होने पर रक्तदान शिविरका आयोजन किया गया है तो लगातार केंद सरकार के साथ वर्ष पूरे होने पर जगा जगा पर आयोजन किये जा रहे हैं और आपको बता दे कि उत्तरप्रदेश में भी हर जगा पर आयोजन किये जा रहे हैं जिसमें रक्तदान शिविर को ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है फिलाल रुकते एक चोट से ब्रेक के लिए आप कहीं मच जाएगा देखते रहें प्राइम टीवी